छप्रा में सुवा सुवा मॉब लिंचिंग की घटना हो जाती दो जाने चली जाती लेकिन सारन स्पी डॉक्टर कुमार आसिस की तुरित करवाई और सूजबूज के करण मामला बच गया यह पूरा मामला छप्रा सहर के में थोलिया निवासी दो अधिवक्ता रामा युद् उनके पुत्र सुनिल कुमार यादो की हत्या से जुरा है बता दे कि उस हत्या के नामजद अभ्युक्त भीयराय के घर पे चोड़ी की सुचना के बाद उसकी पत्नी और साला दोनों में थोलिया पहूंचे थे उस दोरान उनके साथ महले का किरिफान भी सामिल था उन्हें म सुचना के बाद एक्सन लिया और मौके पर पहुंचे डियस्वी के द्वारा दोनों को बचा कर सदरस्ताल में इलाज कराये गया बता दे कि दो अधिवक्त आहत्या मामले में भीयराय नामजद अभ्युक्त है वहीं पुलिस ने 12 जून की घटना के बाद त्वरित कारवा इन उलाज काहां गये था है हम एस्वक्राइगक कर जूट को छोने गया थ Alle आदें कि इसा क्यों फ़िए लाज़ कोई छोड़ कईव गया है तक तो मेरा गाल उसके बाब आपे सूप निकाल लिया तो रशा में बानकर उसके बाद हत्या करने की परयास किया है अपके साथ और को गया था यह असुक रहा है जो इनके बाँपे बहर चुरी हुआ था मेचवलिया में दो अधीवक्ता की हत्य होई थी मालूम था है था रिख्ण श्रम पीने गायते हैं वोग रो राता है कोई छोड़ दे हम रे भाइक से लेकर बस छोड़ नहीं गायते हैं यह भी नहीं बता है लोग मेच निया कोई जा जा रहा है तो अब पूर कि इस्त इंव कर दिया लूग हम बारे में तरकुछ ने जा तो लो को भाँ पह बहुत कर दिया लूग अग्या गब रोखी ले ले लिया हैं को कॉन लोग मां रहा है तो नहाहें है पर उसके सबाग लाएבweh दोग जाने रहा हैं वहाँ से इनको फोरा हूज यह थोड़ा करता है और आए इस तास्वाता है क्या उब लोगं नम ए मामा है गर रोग जब पड़ेगा कर दो भे और चूम कर देखार को देट को सी जगोगा है